सारे के सारे सफ़ेद बालों को जड़ से काला करने का एक कमाल का हैक आपके साथ आज मैं शेयर कर रही हूँ। सफ़ेद बालों को काला करने के लिए हम लोग केमिकल वाले हेयर डाई का यूज़ करते हैं, जिसके रिज़ल्ट टेम्परेरी रहते हैं और ये हमारे बालों को डैमेज भी कर देता है। आज आपके साथ एक नेचुरल रेमेडी शेयर कर रही हूँ बालों को काला करने के लिए, जिसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर इस्तेमाल करा है हल्दी पाउडर का। जो हल्दी होती है ना, आपको लग रहा होगा कि हल्दी तो पीले रंग की है तो ये पीले रंग की हल्दी भला हमारे बालों को काला कैसे करेगी? मैं आपको बताती हूँ, हमें हल्दी को भूनकर इस्तेमाल करना है। हमें यहाँ पर ब्लैक टर्मरिक का यूज़ करना है। ड्राई रोस्ट करेंगे हम हल्दी को लोहे के तवे पर, अच्छी तरीके से गर्म तवे पर, और फिर हम इसका इस्तेमाल करेंगे। ब्लैक टर्मरिक पाउडर वाकई में बहुत ही कमाल का होता है। ये हमारे बालों के लिए नेचुरल हेयर डाई का काम करता है। तो मैंने यहाँ पर हल्दी डाली है तवे पर। लगभग दो से तीन बड़े चम्मच भरकर मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है। तवे को मैंने अच्छी तरीके से पहले ही प्रीहीट कर कर रखा हुआ था। तवा अच्छी तरीके से गर्म है। लोहे का तवा होगा तो और बेटर होगा। आप लोग भी लोहे के तवे का ही इस्तेमाल करें। लोहे का तवा हमारे बालों को काला रंग देने में और ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट दिखाता है। तो लोहे के तवे पर हल्दी डालने के बाद मैंने यहाँ पर अच्छी तरीके से इसे रोस्ट करना शुरू कर दिया है। हम इसे ड्राई रोस्ट करेंगे अच्छी तरीके से। लगातार स्पून की मदद से आप इसे हिलाते जाएँ। हल्दी को हमें भुनना है, जलाना नहीं है। इसीलिए आप ध्यान रखें कि हल्दी धीमी आँच पर आप थोड़ी देर भुन लीजिए। 10-15 मिनट आपको इसको भुनना है धीमी आँच पर। स्पून की मदद से लगातार आप इसे टॉस करते जाइए, हिलाते जाइए, ताकि कहीं से भी हल्दी हमारी जले नहीं। अब आप हल्दी का रंग देख सकते हैं, कहीं कहीं से अभी भी येलो है, कहीं से लाइट ब्राउन और कहीं से डार्क ब्राउन होना भी शुरू हो गया है। बस दो एक मिनट और हम इसे अच्छी तरीके से ड्राई रोस्ट करेंगे और भुनेंगे और फिर हम इसका इस्तेमाल करेंगे। भुनी हुई हल्दी हमारे बालों को लंबे समय तक काला रंग दे सकती है। हमारे सफ़ेद हुए बालों को, अगर आपके पूरे बाल सफ़ेद हो गए हैं तो भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, और अगर आपके कुछ बाल सफ़ेद हुए हैं, केवल दो चार बाल ही आपके व्हाइट हुए हैं, सिर्फ़ आपको टचअप की ज़रूरत है, तो भी आप इस रेमेडी का इस्तेमाल ज़रूर करें। बहुत ही कमाल की रेमेडी है। ये देखिए अब आप इसका कलर, ये ब्राउन होना शुरू हो गई है, डार्क ब्राउन और ब्लैक होना भी शुरू हो गई है। बस अब हमें हल्दी को तुरंत निकाल लेना है, वरना इसके बाद अब हल्दी हमारी जल जाएगी। तुरंत आप हल्दी को कर लीजिए और ये देखिए हल्दी का आप कलर देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। और अब आप इसको निकाल लीजिए। यहाँ पर मैंने लगभग दो से तीन चम्मच ब्लैक टर्मरिक पाउडर का यूज़ करा है। ये देखिए कलर आप देखें कितना अच्छा आया है, बिल्कुल ब्लैकिश ब्राउन कलर का हमारा ये टर्मरिक यूज़ करने के लिए रेडी है। इसमें हम डालने वाले हैं एक ऐसी चीज़ जो इसकी गुणवत्ता को और बढ़ा देगी। इस हेयर डाई को बनाने के लिए हम इसमें डालने वाले हैं थोड़ा सा नींबू का रस। नींबू का रस बालों में रंग को उतारने का भी काम करता है और स्कैल्प में अगर किसी तरीके का इन्फेक्शन है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, आपको खुजली होती है, स्कैल्प से बहुत ज्यादा स्मेल आती है, स्कैल्प में किसी तरीके का इन्फेक्शन है, तो इस रेमेडी का इस्तेमाल ज़रूर करें आप। इसीलिए मैंने इसमें नींबू का रस भी डाल दिया है। नींबू का रस बहुत ही अच्छे से काम करता है हमारे बालों को काला रंग देने के लिए।
तो मैंने इसमें पूरा आधा नींबू निचोड़ कर डाला है। अब आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स करिए और हमारा हेयर डाई बनकर रेडी हो गया है। इस हेयर डाई को आप अपने पूरे बालों पर, बालों की लेंथ पर, बालों की जड़ों पर अच्छी तरीके से अप्लाई करें और कम से कम आपको इसको दो घंटा बालों पर लगाकर रखना है, क्योंकि ये एक नेचुरल रेमेडी है और अपना असर दिखाने में थोड़ा सा समय लगेगा। हल्दी का रंग हमारे बालों में आने में थोड़ा टाइम लगेगा, इसीलिए आप इसे थोड़ा समय दीजिए और लगाकर दो घंटा छोड़ दीजिए। दो घंटे बाद आप अपने बालों को वॉश कर सकते हैं और बालों को धोने के बाद आप देखेंगे कि आपके सारे के सारे सफेद बाल जड़ों से काले, सुंदर और घने दिखेंगे।